उन्हें जस्टिस के लिए कोर्ट में जाना पड़ा और कोर्ट ने अब तीव्रता के साथ पूरे मामले की सुनवाई करते हुए तमाम मामलों को, तमाम पक्षों को सुनने के बाद इस फैसले को आठ दिसंबर को रिजर्व कर दिया था और अब इस पर फैसला आएगा। कोर्ट का जब भी फैसला आता है वो अपने दर्शकों तक हम जरूर लेकर आएंगे। बात करेंगे नए पे पे स्केल को लेकर, क्योंकि।